घर से बाहर जाते हैं, स्कूटी चलाते हैं तो सबसे ज़्यादा टैनिंग आती है हमारे पंजों पे, हाथों पे आ जाती है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने पैक लगाया है जिसकी वजह से टैनिंग ख़त्म हो गई है और जहाँ से मैंने धागा बांधा है उधर मैंने पैक नहीं लगाया था, जहाँ पर टैनिंग अभी भी दिख रही है। तो इस टैनिंग को हटाने के लिए मैंने कौन सा पैक लगाया था वो देखते हैं। तो सबसे पहले उसके लिए आपको ले लेना है गेहूँ का आटा। एक चम्मच हमने ले लिया है गेहूँ का आटा। अब उसके बाद एक चम्मच आपको ले लेना है बेसन, है ना। एक चम्मच हमने गेहूँ का आटा लिया, एक चम्मच हमने यहाँ पर बेसन लिया है। अब इनमें कम से कम आपको चुटकी भर, चुटकी भर से थोड़ा ज़्यादा आपको ले लेना है टर्मरिक। तो आपको लेना है वाइल्ड टर्मरिक लेना है। इन सारे चीज़ों को अभी हम क्या करेंगे, आपस में मिक्स कर लेंगे। अगर आप इसे डेली भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको क्या करना है, आपको मिक्स करके किसी कंटेनर में डाल के आप रख सकते हैं और जब भी आप इसे नहा रहे हैं या फिर जब भी आप फ्री हैं तो उस टाइम पे इसका पैक बना के आप लगा सकते हैं, अगर डेली डेली आपको इस तरह से नहीं बनाना है तो। अब ये तीनों चीज़ों को हमने आपस में अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इस पर हम डालेंगे दही, है ना। अगर आपको लेमन सूट करता है तो लेमन की कुछ बूंदें भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। लेमन में होती है ना जो हमारा कालापन है उसको ख़त्म कर देता है, टैनिंग को ख़त्म करता है। बट यहाँ पर हमने दही डाला हुआ तो दही में भी लैक्टिक एसिड होती है जो हमारी स्किन को स्मूथ बनाती है। अब इसे दही डाल के आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना ये। और ये जो पैक है ना, इसे सिर्फ हाथों पे ही नहीं, आप इसे फेस पे भी लगा सकते हैं, बिल्कुल नेचुरल है। अगर फेस पे टैनिंग हो गई है तो इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपकी टैनिंग खत्म हो जाएगी। प्लस अगर ग्लो ख़त्म हो गया है चेहरे पे तो भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्ने पिंपल हो रहे हैं स्किन पे तो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने डाला है टर्मरिक डाला है, बेसन डाला है। तो टर्मरिक क्या करती है, इसमें एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी पाई जाती है, जिसकी वजह से हमारी स्किन पे जो छोटे छोटे दाने, पिंपल, फुंसियाँ होती हैं उसे ये ख़त्म कर देता है। अब इसे जब हम आपस में मिक्स करेंगे ना तो बिल्कुल मक्खन की तरह एक स्मूथ पेस्ट बन के रेडी होगा, क्योंकि इसमें डाला है हमने गेहूं का आटा। तो गेहूं के जो आटे होते हैं उसमें आपने देखा होगा ऐसे लचीलापन होता है थोड़ा सा, इसकी वजह से ये जो पेस्ट है ना बहुत ज़्यादा स्मूथ बनेगा। अब इसे मैं लगा रही हूँ अपने हाथों पे, तो इस तरह से आपको लगाना है और कम से कम पाँच मिनट तक अपने हाथों को अच्छे से मसाज कर लेना है। मसाज करेंगे तो क्या होगा, जितने भी डेड स्किन होंगे रिमूव हो जाएंगे, प्लस ब्लैकनेस होगी वो भी रिमूव हो जाएगा। जो हाथ, चाहे, चाहे वो फीस हो चाहे वो हाथ हो, जब हम मसाज करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन उसका बढ़ जाता है। तो वैसे ही यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से मसाज कर लेना है, दोनों हाथों में लगा के आप अच्छे से मसाज कर लीजिए। यहाँ पर मुझे वीडियो शूट करना है इसलिए मैं एक ही हाथ पे लगा रही हूँ। तो इसे लगा के हम अच्छे से मसाज करेंगे, जिससे हमारा जो कालापन है ख़त्म हो जाएगा, टैनिंग ख़त्म हो जाएगा। जब हम कुकिंग करते हैं तो जो तेल की छींटें आ जाती है उसकी वजह से भी हमारी जो हाथ है उसमें बहुत ज़्यादा काले काले दाने नज़र आने लगते हैं, तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। अच्छे से लगा लेंगे, मसाज कर लेंगे। मसाज करने के बाद इसके ऊपर हम एक थिक लेयर लगाए के इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। मीन्स जब तक ना सूखे तब तक छोड़ देना है और नॉर्मल वाटर से अपना फेस को।